केरला में तीन सो से जादा मैं बहुत गंबीरता से बात बता रहा हूँ तीन सो से जादा कोपरेटिव बैंक है और इनके पास केरला के गरीबों के केरल के मद्दमबर के लोगों के करीब करीब वन लाग करोड रुपी जमा है इन तीन सो बैंक में एक लाग करोड रुपिया आप लोगों का जमा है सीपी एम के करप्शन की वज़े से ये पैसा खत्रे में पड़ा हुआ है कितने ही कॉपरेटिव बैंकों में सीपी एम के सदस्यों द्वारा गरीबों का पैसा लूट लिया गया है प्रिये पड़वरे इनन केरलतिले साधारन कारुडे देरिद्रिडा युट्टोल बरडे स्थ्रीगलडे उक्कपणम मोष्टिके पड़ुगे आण केरलतिल एक देशं मुन्नूरोडों सहगरण बैंकों गलिल कूडी ओरी लेक्षम कोडी रुपई उडे कोल्ले आण इस करक्षन में सी पी एम के नेताओं को जो रिश्वत मिली है वो भी सेंकडो करोड रुपिये में है जैसे अकेले त्रिशूर में ही 80 से जादा अगोसित खातों में 25 करोड रुपिये की रिश्वत जमा है अकेले त्रिशूर के सी पी एम सी पी एम जिला सची के नाम पर सो से जादा प्रॉपर्टी खरीदी गई है जब एक स्थान का ये हाल है तो हम बाकी केरला का अंदाज लगा सकते हैं कोचिन मिलरल्स एंड रुटाइल लिमिटेर से जुड़े एक और गोटाले में आरोप्यों ने सीधे मुख्ध मंत्री और उनकी बेटी तक को रिश्वत दिये जाने की बात स्विकार की है इस केस की जाच ना हो इसके लिए किरला सरकार पूरी ताकत लगा रही है प्रिये पटवरे सीपेम इन्ड भरनदिल इरिकुन्ना बायंगिकल नूर गणकेन कोडी रिउबे आणा अलमधी इलूटे नड़त्तुन्नद त्रिसूरिल मात्रम 90 लदिगम बायंगिकल इलाणा अलमधी नड़त्ती तूल्लद त्रिसूरिले सीपेम इन्ड जिल्ला सेकेटिट पेरिल मात्रम नूर कोडी लदिगम रिउबे उडे सुत्त अलमधी इलूटी संबाधिक्यप्यट्टू एन्नान आरोपनम उयरंदे तूल्द अदोटपन्दली आना पुदिला युर्दमन मत्चरू अलमधी आरोपनम केमम मारल अदुमाई बंदपटा अलमधी इदिल मुख्यमंद्री वुट मगलु माना आरोपन विधेरन नमुके एल्ला विरकु मरिया केरला में इन स्केम्स की वज़े से हजारों परिवारों का जीवन दाउंग पर लग गया है यहाँ सीपी एम के मुख्यमंत्री लगातार जूट बोल रहे हैं कि कोपरिट्यू स्केम्स के पिरितों को उनका पैसा वापस मिलेगा दोशियों पर कारवाई होगी यह आपका सेवक मोदी है जो सक्ती से इस केस की जाँच करवा रहा है अब तक स्केम करने वालों की करीब 90 करोड रुपीज की संपती एटेज हो गई है मैं इस बारे में कानूनी सला ले रहा हूँ कि कैसे जीन गरीबों ने बैंकों में पैसा रखा था जीन लोगों का बैंकों में पैसा डुबा है इनकी संपती जबत करके मैं वो पैसे इन गरीबों को वापिस कैसे दू इस पर मैं काम कर रहा हूँ बीजेपी सरकार पहले भी देश में 17,000 करोड रुपीज ऐसे जो स्केम पिडिट लोग थे उनको वापिस दे चुका हूँ मैं इसलिए मैं कोपरेटिव स्केम के पिडिटों को भरोसा देता हूँ कि उनका पैसा वापत दिलाने में मैं पूरी ताकत लगा दूँगा और पाई पाई उनसे निकलवा के रहूँगा और आपको पैसा वापत मिले इसके लिए पूरी ताकत खपा दूँगा